भारत सरकार द्वारा निर्यात पर बैन लगाने से कई देशों में प्याज की किल्लत हो गई है। खबर है कि इंडोनेशिया ने निर्यात पर प्रतिबंध के बीच भारत से नौ शून्य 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 टन प्याज की मांग की है। इंडोनेशिया भारत के अलावा अमेरिका और न्यूजीलैंड से भी बड़ी मात्रा में प्याज का आयात करता है। खास बात यह है कि ग्लोबल मार्केट में उत्पादन के मामले में भारत की हिस्सेदारी लगभग एक चौथाई है। यह नीदरलैंड और मैक्सिको के बाद सबसे बड़ा निर्यातक है। मिंट की रिपोर्ट के मुताबिक चालू वित्तीय वर्ष के अप्रैल से अक्टूबर में भारत ने 1.4 मिलियन टन प्याज का निर्यात किया है। इसमें से छत्तीस हजार एक सौ छियालीस टन प्याज इंडोनेशिया को दिया गया है। वित्त वर्ष तेईस की इसी अवधि के दौरान इसने एक दशमलव तीन पाँच मिलियन टन किचन स्टेपल का निर्यात किया। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय व निर्यातकों के आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2023 में भारत का प्याज निर्यात कुल 2.5 मिलियन टन था, जिसमें इंडोनेशिया का एक लाख सोलह हजार छह सौ पंचानवे टन भी शामिल है। दरअसल पिछले साल अक्टूबर के बाद प्याज अचानक महंगा हो गया था। 30 से 35 रुपए किलो बिकने वाले प्याज की कीमत 60 से 70 रुपए हो गई थी। ऐसे में प्याज की कीमत को नियंत्रित करने के लिए केंद्र सरकार को निर्यात पर बैन लगाना पड़ा। हालांकि निर्यात पर बैन लगाने के बाद कीमतों में गिरावट आई है। आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक बुधवार को प्याज की औसत खुदरा कीमत इकतालीस दशमलव एक दो प्रति किलोग्राम थी, जो पिछले वर्ष की तुलना में उनचास दशमलव छह प्रतिशत अधिक है। खास बात यह है कि इस बार देश में किसानों ने कम रकबे में प्याज की रोपाई की है। सबसे बड़े प्याज उत्पाद राज्य महाराष्ट्र में किसानों ने इस साल करीब आठ लाख नौ हजार हेक्टेयर में प्याज की बुवाई की है, जबकि पिछले साल यह आंकड़ा नौ लाख छियालीस हजार हेक्टेयर था। यानी प्रदेश में प्याज की रकबे में एक लाख सैंतीस हजार हेक्टेयर की गिरावट आई है। इसी तरह दूसरे सबसे बड़े उत्पादक राज्य कर्नाटक में प्याज के रकबे में गिरावट आई है। कहा जा रहा है कि बेमौसम बारिश और खेती में घाटा लगने की वजह से किसान दूसरी फसल की तरफ रुख कर रहे हैं। सरकार के प्रारंभिक आकलन के अनुसार देश में पिछले रबी सीजन के दौरान 24.6 मिलियन टन प्याज का उत्पादन हुआ था, जबकि औसत मासिक घरेलू खपत एक डॉट चार, एक डॉट सात मिलियन टन थी। वहीं फसल वर्ष 2022 से 23 में 30 मिलियन टन प्याज का उत्पादन हुआ था। Bureau report, Market Times TV.